अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का जो लेक्चर है हमारा वो है dietary management in hepatitis. Hepatitis की अगर बात कर लेंगे, Hepatitis होता क्या है? Hepatitis जो है ये एक ग्रुप है डिजीज़ का जो कैरेक्टराइज होता है इन्फ्लेमेशन ऑफ the liver से। जब भी लिवर में कोई इन्फ्लेमेशन पाया जाता है वही होता है Hepatitis. अब कुछ लोग जो हैं इनमें कोई सिम्टम नहीं पाया जाता है, मतलब कुछ लोगों में बिल्कुल भी Hepatitis के सिम्टम्स नज़र नहीं आते हैं, लेकिन कुछ जो हैं उनमें स्किन में येलो डिस्कलरेशन होती है या आईज़ वाइट होती है उनकी, या एपेटाइट उनका कम हो जाता है, भूख कम लगती है, वोमिटिंग हो जाती है, टायर्डनेस आ जाती है उनमें, एब्डोमिनल पेन रहती है या डायरिया वगैरह उनमें होता है। ये है कि मतलब कुछ लोग उनमें क्या चीज़ें पाई जाती हैं Hepatitis के दौरान। अगर हम इनमें साइंस और सिम्टम्स की बात कर लेंगे, साइंस में एक तो यही poor appetite, vomiting, tiredness, abdominal pain, diarrhoea, fever, rapid weight loss, ये सारे जो हैं ये इनके साइंस और सिम्टम्स यानी कि क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस हैं। इसके बाद अगर हम कॉजेज़ की बात कर लेंगे कि किससे Hepatitis होता है, Hepatitis का कॉज जो है इसको हम डिवाइड करते हैं बहुत सारे मेजर कैटेगरीज में। इसमें आ जाता है या तो इन्फेक्शियस कॉज हो सकता है, या तो मेटाबॉलिक कॉज, या तो इचमिक, या तो ऑटो इम्यून, या तो जेनेटिक, या तो और कोई कॉज हो सकता है। इन्फेक्शियस एजेंट्स जो हैं उसमें इंक्लूड होता है वायरस, बैक्टीरिया या parasites. Drugs, toxins, alcohol, auto immune या जेनेटिक फैक्टर जो हैं ये भी कॉज हो सकते हैं Hepatitis के। इचमिक Hepatitis जो है वो हो जाता है रिड्यूस्ड ब्लड फ्लो से लिवर तक, जैसे कि शॉक में होता है या हार्ट फेलियर में होता है या वेस्क्यूलर इनसफिशेंसी में हो जाता है। वायरल Hepatitis जो है ये मोस्ट कॉमन काज है। इसके बाद अगर हम Hepatitis के डाइटरी मैनेजमेंट की बात कर लेंगे, बैलेंस्ड डाइट जो है उससे बेटर लिवर फंक्शनिंग होता है और रिस्क जो है सिरोसिस का यानी कि स्कैरिंग जो है लिवर के वो कम हो जाते हैं, यानी कि लोअर हो जाते हैं।
पेशेंट के लिए जिसमें Hepatitis होगा, फूड चॉइसेस लिमिटेड नहीं होती है सिर्फ कुछ ही ब्लांड डिशेस तक, बल्कि बहुत सारे हेल्दी टेस्टी फूड ऑप्शंस जो हैं, जो बेनिफिशियल है लिवर के लिए भी और रिकवरी प्रोसेस के लिए भी। इसके बाद अगर हम जनरल डाइटरी एडवाइस की ओर देखेंगे, उसमें सबसे पहले हम बात कर लेंगे मतलब ईट रेगुलर सीरियल्स। हमें होल ग्रेन्स जो बहुत बेनिफिशियल हैं कंज्यूम करने के लिए, जो एक्ट करता है as a part of healthy hepatitis diet. तो ये हो सकता है in the form of bran, whole wheat bread या cereal, brown rice, whole grain pasta या पॉरिज या brown rice, gram flour, oatmeal, whole oats, whole rye, whole wheat या होल ग्रेन कॉर्न की फॉर्म में ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। इसके अलावा मतलब बहुत सारे eat lots of fruits and vegetables, बहुत सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाना। फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो है ये इम्पॉर्टेंट सोर्सेज हैं बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स के, जिसमें इंक्लूड होता है potassium, fibre, vitamin C, beta carotene या एक जो एक फॉर्म है विटामिन ए का, फॉलिक एसिड जिसमें जो जिसमें इंक्लूड होता है पोटैटो, यैम वगैरह। इनमें से कुछ सबस्टेंसेस जो है वो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो फाइट करते हैं सेल डैमेज। मतलब एज अ बोनस ज़्यादातर जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं ये नेचुरली लो है फैट में, सोडियम में और कैलोरीज में। हमें खाना चाहिए एटलीस्ट फाइव सर्विंग्स फ्रूट्स की और वेजिटेबल्स पर डे। उसके बाद हमें गेट एनफ प्रोटीन, हमें प्रोटीन भी अच्छा खासा लेना चाहिए। प्रोटीन जो है वो फाइट इन्फेक्शन के लिए ज़रूरी है और उससे हील होता है damaged liver cells. Protein help करता है रिबिल्डिंग में और इससे मेंटेन रहता है मसल मास और ये हेल्प करता है हीलिंग में और बॉडी के रिपेयर में, बॉडी टिश्यूज़ के रिपेयरमेंट के लिए। गुड प्रोटीन सोर्स जो है वो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, जिसमें इंक्लूड होता है milk, cheese, yogurt, ice cream, pudding वगैरह जो बने होते हैं मिल्क से और मीट से, फिश से, ड्राइड बीन्स से, सोई सोयाबीन से या सोई जिसको हम कहेंगे, या नट्स से या एग्स से।
इसके बाद मतलब have a plenty of fluids अच्छा खासा फ्लूइड हमें लेना चाहिए। हर दिन हमें six to eight glasses fluid के लेने चाहिए, चाहे वो मिल्क की फॉर्म में juice, herbal tea, soup, pudding, frozen fruit this bars वगैरह, ये सारा जो है ये फ्लूइड्स में ही आ जाता है। इसके बाद हेल्दी फैट्स हमें लेने चाहिए। हेल्दी फैट्स में this olive oil जो है, ऑलिव ऑयल आता है उसमें, या कैनोला ऑयल या फ्लैक्सीड ऑयल, ये सारे जो है ये हेल्दी फैट्स हैं जो रिकमेंड होते हैं as a part of diet patients के लिए जिनमें Hepatitis पाया जाता है। ये सारा जो था ये डाइटरी मैनेजमेंट था Hepatitis के लिए। इसके बाद अगर हम बात कर लेंगे फूड्स की कि हमें कौन-कौन से फूड्स अवॉइड करने चाहिए, मतलब ये इम्पोर्टेंट है कि Hepatitis के दौरान एक इंसान को अवॉइड करने चाहिए कुछ फूड्स जो हार्मफुल हो सकते हैं लिवर के लिए। एक्सेसिव कंजप्शन मतलब उन फूड्स का जो उसके लिवर के लिए हार्मफुल हो सकते हैं, वो एग्रीवेट कर सकते हैं डिजीज़ को या उससे परमानेंट लिवर डैमेज हो सकता है। इसमें इंक्लूड आता है पल्सेस हमें अवॉइड करने चाहिए, beans, fish, chicken, egg, bakery products, dried nuts, whole milk, pickle वगैरह जो हैं ये हमें अवॉइड करना चाहिए during Hepatitis. Processed food items जो हैं ये अवॉइड करने चाहिए जब रिकवर होते होंगे Hepatitis से। प्रोसेस्ड फूड आइटम्स में इंक्लूड आता है प्रोसेस्ड इंग्रेडिएंट्स जो हार्डर होते हैं लिवर पे और डिवाइड होते हैं न्यूट्रिएंट्स से। Hepatitis पेशेंट्स जो हैं उनमें साल्ट इनटेक भी लिमिट में लेना चाहिए और उनको रिफ्रेन करना चाहिए eating from eating high sodium foods, मतलब हाई सोडियम जिस भी फूड में पाया जा जाएगा वो फूड इनको कम लेना चाहिए। इसका मतलब हो गया कि कैनड सूप्स या स्टोर ब्रॉट सॉसेस वगैरह इनको नहीं लेने चाहिए। जब एक इंसान Hepatitis डाइट पे होगा, हमें मीट यानी कि रेड मीट स्पेशली, क्योंकि रेड मीट में हाई सोडियम कंटेंट पाया जाता है, वो अवॉइड करना चाहिए। अल्कोहल जो है ये एक स्ट्रॉन्ग टॉक्सिन है लिवर के लिए, एवं उन लोगों के लिए जिनमें Hepatitis सी नहीं पाया जाता है। बहुत ज़्यादा अल्कोहल पीने से लिवर का सिरोसिस हो सकता है, जो लिवर की बहुत बड़ी बीमारी कंसिडर होती है।
या उससे एडवांस्ड लिवर डिजीज़ हो सकता है, या अल्लाह बचाए उसे लिवर कैंसर भी हो सकता है। इसलिए जिन भी पेशेंट्स को, जिन भी लोगों को Hepatitis की डिज़ीज़ होगी, इन्फ्लेमेशन ऑफ लिवर होगा, उनको ड्यूरिंग डिजीज़, ड्यूरिंग Hepatitis उनको अल्कोहल कंजप्शन या स्मोकिंग वगैरह जो है वो कम्प्लीटली अवॉइड करनी चाहिए, अदरवाइज़ वो उससे सीरियस डिजीज़ के शिकार हो सकते हैं। और डाइटरी सप्लीमेंट्स जो है उनमें होशियार केयरफुल रहना है, उनको डाइटरी सप्लीमेंट्स अच्छे से लेने हैं ताकि उनकी बॉडी में किसी न्यूट्रेंट की कमी ना रहे। अगर वो मतलब उनकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स की कमी रही रहेगी, मतलब उससे उनकी डिज़ीज़ जो है वो जल्दी रिकवर नहीं हो सकती है, उन उनकी डिज़ीज़ को रिकवर होने में टाइम लगेगा। ये कुछ चीज़ें थी जो हमें अवॉइड करनी चाहिए ड्यूरिंग Hepatitis। उसमें आ जाता है मतलब साल्ट इनटेक सबसे बड़ा बड़ा है कि साल्ट इनटेक या हाई सोडियम वाली चीज़ें जो हैं Hepatitis पेशेंट्स को बिल्कुल कम लेनी चाहिए या अवॉइड करनी चाहिए कम्प्लीटली, जिसमें कैनड सूप्स वगैरह भी आ जाते हैं या मीट जिसमें स्पेशली रेड मीट आता है जिसमें सोडियम लेवल बहुत ही हाई होती है, तो वो ऐसे पेशेंट्स को, Hepatitis पेशेंट्स को कम्प्लीटली अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा उनको अल्कोहल वगैरह जो है या स्मोकिंग वगैरह जो है वो भी कम्प्लीटली अवॉइड करनी चाहिए। उससे अल्लाह बचाए सिरोसिस हो सकता है इनको लिवर का, या एडवांस्ड लिवर डिजीज़ या लिवर कैंसर उनमें हो सकता है, जो ख़तरनाक, जो लीड करता है इंसान को डेथ की ओर। तो इसके अलावा डाइटरी सप्लीमेंट्स भी लेने चाहिए, न्यूट्रिएंट्स का ख्याल रखना है कि न्यूट्रिएंट्स ये सब ठीक से ले पाते हैं। अगर कुछ चीज़ें इनको अवॉइड करनी है डाइट में, लेकिन बाकी डाइट इनको ऐसा लेना चाहिए कि उससे उसकी न्यूट्रिएंट लेवल बॉडी की बराबर रहे। ये था हमारा लेक्चर आज का Hepatitis पे। Thank you.